इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं सिंटेक्स इंडस्ट्री स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक को डिस्कस करने का मुख्य कारण ये है कि इस स्टॉक ने लगभग 6 से 7 गुना का प्राइस पिछले 6 से 7 महीना में ही कर दिखाया। जहां ये स्टॉक 4-5 रुपए के प्राइस पे ट्रेड हो रहा था, वहीं इस स्टॉक ने 20 रुपए के हाई प्राइस को भी टच किया, लेकिन इस समय ये स्टॉक कंटिन्यूसली डाउन ट्रेंड में है। इस स्टॉक को लेकर के ब्रेकिंग न्यूज ये आया है कि रिलायंस और वेल्थसम काफ़ी समय से देख रहे हैं कि हाईएस्ट बीडर दिखा है इस बैंकक्रप्ट कंपनी को खरीदने का। जब भी कोई कंपनी एनसीएलटी में चली जाती है तो उसका बोली लगता है और दूसरी कोई भी कंपनी खरीदती है, जैसे हमने ट्राइडेंट आलोक इंडस्ट्री जैसे स्टॉक में देखा है। चूँकि इस स्टॉक का जो इक्विटी है उसको वाइप्ड आउट करने की बात चल रही है एनालिस्टों के द्वारा, जिसके बाद से इस स्टॉक में काफ़ी लोअर सर्किट काफ़ी लंबे समय से दिख रहा है। इसीलिए हमेशा से हमने आपको कहा है कि जो भी पेनी स्टॉक है उसमें क्वांटिटी इतना ही ले जिसमें कि ज़्यादा रिस्क ना हो, और रिस्क रिवार्ड रेशियो को अच्छे से समझना जो है बहुत लाभकारी हो सकता है अगर आप इक्विटी मार्केट में लंबे समय तक बने रहना चाहते हैं। क्योंकि ये स्टॉक जिन किन्हीं ने 4-5 रुपये के बाइंग प्राइस पे खरीदा होगा, जहाँ हमारे प्रीमियम क्लाइंट को कंटिन्यूसली हमने स्ट्रांगली सजेस्ट करा था, वहीं हमने इस स्टॉक में 17 के आसपास पे प्रॉफिट बुक करा और इस समय कंटिन्यूस डाउन ट्रेंड के बाद 14 के आसपास के प्राइस पे है। तो बहुत सारे आप में से लोग रहे होंगे जो इस स्टॉक में फंसे हुए महसूस कर रहे हैं, तो कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएं कि आपकी बाइंग इस स्टॉक के अंदर किस प्राइस की है।